मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड में आपको हुक्स लॉ बहुत ही अच्छे से आना चाहिए, उसकी डेरिवेशन आनी चाहिए। स्ट्रेस और स्ट्रेन के शॉर्ट आंसर्स टाइप वो क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है, तो वो आप लोग कर लेंगे, डेरिवेशन कर लेंगे, हाफ स्ट्रेस इनटू स्ट्रेन का डेरिवेशन, ठीक है, तो इतना तो कर ही लेना बच्चों। नेक्स्ट चैप्टर की बात करें फ्लूइड वाले चैप्टर की, इसमें क्या ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो है बर्नौली प्रिंसिपल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, surface tension, venturi meter and viscosity, ये चार टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनके शॉर्ट आंसर और न्यूमेरिकल आपको कर लेने हैं। आगे की तरफ बढ़ते हैं नेक्स्ट चैप्टर पे थर्मल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर में, तो आइडियल गैस इक्वेशन आपको आनी चाहिए, लेंदी कैलकुलेशन इस पे बेस्ड जितने भी होंगे, न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग का डेरिवेशन आना चाहिए, कैलकुलेशन आनी चाहिए, न्यूमेरिकल आना चाहिए। गॉट इट। नेक्स्ट चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं थर्मोडायनेमिक्स, इसमें आपको करना है जीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स क्या होता है, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स क्या है, सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स क्या है, इसके अलावा कार्नोट इंजन किसे कहते हैं, ये सारी चीज़ें आपको बहुत ही अच्छे से पढ़ के जानी है। काइनेटिक थ्योरी के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की बात करें तो बिहेवियर ऑफ गैसेस आप लोग कर लेंगे, उसके ग्राफिकल क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे बच्चों। Law of equipartition of energy पे बेस्ड आपको short answer type question and numerical करना है। वहीं मीन फ्री पाथ की आपको थ्योरी करनी है, ठीक है, थ्योरी पूछा जाएगा मीन फ्री पाथ क्या होता है, तो क्या बताओगे, इसके लिए याद करो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी क्या होती है उसकी थ्योरी और प्लस न्यूमेरिकल आपको पता होना चाहिए। आगे की तरफ बढ़ते हैं ऑसिलेशन चैप्टर। ऑसिलेशन में आपको करना है सिंपल हार्मोनिक मोशन किसे कहते हैं, S H M and uniform circular motion का ग्राफिकल क्वेश्चन आपको तैयार करना है, एनर्जी इन एस एच एम का डेरिवेशन करना है, न्यूमेरिकल करना है, ठीक है। आगे की तरफ बढ़ो, आपके डिमांड पे ये वीडियो बनाई गई है तो वीडियो को थोड़ा लाइक करो और कमेंट बॉक्स में लिख के जाओ कि वीडियो कैसी लगी है, ठीक है। Oscillation due to a spring बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस साल के लिए, तो वो कर लेना है। सिंपल पेंडुलम की नॉर्मल सी थ्योरी आपको करके जानी है। आगे की तरफ बढ़ते हैं चैप्टर फिफ्टींथ में, जो कि लास्ट चैप्टर है आपका वेव्स। सो वेव्स में आपको क्या तैयार करना है, लॉन्गिट्यूडनल एंड ट्रांसवर्स वेव्स दोनों की थ्योरी लर्न करके जाओगे। What is the difference between longitudinal and transverse waves, displacement का रिलेशन इन लॉन्गिट्यूडनल वेव्स आपको आना चाहिए, और जो कैरेक्टरिस्टिक है लॉन्गिट्यूडनल एंड ट्रांसवर्स वेव्स की, इसकी थ्योरी तैयार करके जाओगे अच्छे से, क्योंकि क्वेश्चन आएगा यहीं से ही। प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन क्या होता है, इसकी theory plus numerical. Standing waves क्या होता है, इसके डेरिवेशन एंड थ्योरी, ठीक है, अलग अलग एन के लिए। वीड्स क्या होती है उसकी थ्योरी और शॉर्ट न्यूमेरिकल आप लोग कर लेंगे, ठीक है। तो इसी के साथ बच्चों हमारी समाप्त होती है आज की वीडियो। वीडियो अच्छी लगी है फटाफट से वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले guys. Thank you guys, thanks for watching my video.